एक पौधे से दोस्तों जितना टमाटर चाहेंगे उतना टमाटर आप ले सकते हैं। इसका हम यूज करते हैं चारों तरफ से। दोस्तों एक टमाटर के पौधे से आप जितना चाहें उतना आप फल ले सकते हैं। उसके लिए बस कुछ बातों का आपको ध्यान देना है। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे कि देख रहे हैं एक छोटे से टमाटर से पौधे से इतने बड़े से टमाटर कैसे आपको बनाना है, क्या-क्या इसमें प्रोसेस करना है, कौन-कौन सा फर्टिलाइजर इसमें यूज करना है, क्या-क्या इसमें छिड़काव करना है, ताकि आपका टमाटर सर्दियों में भी भरपूर मात्रा में फूल और फल ये देता रहे और जितना चाहें दोस्तों उतना मनचाहा इसमें से आप फल ले सकते हैं। तो आइए आपको बताते हैं कैसे इसमें क्या करना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर इस टाइम पे टमाटर अपने गार्डन में आप नहीं लगाएं तो ज़रूर आप लगा लीजिए, क्योंकि इस टाइम बिल्कुल उपयुक्त समय है और इस टाइम पे आप टमाटर लगाते हैं तो जल्दी से इसकी ग्रोथ भी होती है। और बहुत लोग टमाटर में तो आप देख रहे होंगे ध्यान से, तो इसमें फ्लावर भी आ रहे हैं और फ्लावर के साथ इसमें फल भी बहुत प्रचुर मात्रा में आना शुरू हो गया है। तो अभी भी आप लगा सकते हैं। तो करना क्या दोस्तों, देखिए अगर इस छोटे से पौधे हैं, छोटे से पौधे जब अपने नर्सरी से आप लेकर आएँ दोस्तों, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी और इसको ध्यान से आप देखिए, क्योंकि इसमें बहुत ही हम इसमें कुछ बातें बताएंगे ताकि ये छोटे से पौधे से कैसे इसको बड़ा करना है, बड़े के बाद इसे फ्लावर इस पर कैसे ले आना है, कौन सा टेक्निक लगाना है ताकि जो पौधा आपका है, छोटा सा जो पौधा टमाटर, वो कैसे उसको बूसी करते हैं। तो सबसे पहले देखिए टमाटर हम लेके आते हैं, तो टमाटर लेके आने के बाद या उसको आप चाहें तो बीज से जर्मिनेट कर सकते हैं या नर्सरी से लेके आ सकते हैं। उसके बाद करना क्या दोस्तों, इसमें बहुत कोई पॉट सिलेक्शन की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं पॉट या ग्रो बैग में लगाने के लिए तो लगा सकते हैं। हम देखिए आपको ध्यान से आपको दिखा दें तो देखिए मैंने ये बोरी का, सीमेंट के बोरी का मैंने ये ग्रो बैग बनाया हुआ था और इसका मैंने वीडियो आई बटन पर लिंक दे दिया है, जाके देख सकते हैं कैसे इसकी बोरी का हम ग्रो बैग तैयार कर सकते हैं। और देखिए इसी बोरी में हम ये जो टमाटर का पौधा देख रहे हैं, जो टमाटर का पौधा हमने ये लगा रखा है। तो सबसे पहले करना क्या है कि जब ये छोटा छोटा सा आप टमाटर का पौधा लेके आ गए हैं तो लेके आने के बाद आप उसको पोटी मिक्स तैयार करना है। जब उसका पोटी मिक्स अच्छे से आप तैयार करते हैं तो जाके दोस्तों जाके टमाटर का पौधा हमारा अच्छे से ग्रोथ करता है। और एक बात आपको बताएं कि अगर आप अच्छे से पोटिंग मिक्स तैयार करते हैं, स्ट्रांग पोटिंग मिक्स तैयार करते हैं, तो उसके बाद दोबारा आपको टमाटर के पौधे में या बैगन को, मिर्चा में कोई भी सब्जी लगाएं तो उसमें दोबारा खाद कब देने की जरूरत पड़ती है, जब ये देख रहे हैं ना, जब देखिए ये फ्लावर की स्टेज पे जब ये आता है, आपका ध्यान देखेंगे फ्लावर और फ्रूटिंग के स्टेज पे आता है, तो उस समय आपको ये खाद देने की जरूरत आपको इस समय पड़ती है और इसमें भरपूर खाद देने की जरूरत पड़ती है। तो आइए आपको हम बताते हैं कि इसमें कौन सा खाद देना है। उसके पहले काम दोस्तों ये करना आपको कि जब पोटिंग मिक्स बना के अपने टमाटर लगा दिए तो उसके बाद दोस्तों लगाने के बाद उसमें पानी आप देते रहिए। जैसे दोस्तों एक महीना बीत जा, जैसे एक महीना बीत जा तो अपने टमाटर को करना क्या है ना, जो टिप है दोस्तों ना, जो जिसे ये देख रहे हैं, जो इसका टिप है, टिप को दोस्तों इसे कट कर देना है।
और टिप को जैसे जैसे आप कट करेंगे ना तो उसमें कट करने के बाद कोई लिक्विड फर्टिलाइजर आप दे दीजिए, या हो सके तो उसमें वर्मी कंपोस्ट या बोन मील कुछ ऐसा चीज़ें है या जाइम है आप उसमें दे दीजिए। अगर आपके पास माइक्रो न्यूट्रिएंट है तो उस समय माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का छिड़काव भी कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों अब आप करना क्या है कि एक महीना और आपको बीत जाए तो जैसे दोस्तों जब ये दो महीना हो जाएगा ना तो दो महीना में आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके की जो टमाटर है, टमाटर ये बूसी होना ये शुरू हो जाएगा। आप ध्यान से अगर देखेंगे तो देखिए ये बूसी होना शुरू होगा और जब बूसी होगा तो उसके बाद अब आपको हम बताते हैं क्या करना है। दोस्तों जैसे ही जब ये बूसी होता है ना तो बूसी होने के बाद आपको इस तरीके का देखिए मैंने सपोर्ट दिया है और आपको भी सपोर्ट देना पड़ेगा। ध्यान से देखेंगे तो आप ध्यान से देखिए तो मैंने इसका सपोर्ट दिया हुआ है। अब देखिए सपोर्ट जब आप दे दिए, सपोर्ट देने के बाद जो अभी देख रहे हैं ना, ये कुछ इस तरीके की जो सुतली आपको लेना है और सुतली से चारों तरफ से इसे आप सपोर्ट दे दीजिए ताकि जो इसकी शाखाएं हैं, शाखाएं दोस्तों अगल बगल ये टूटने ना पाए, क्योंकि आपने इसमें पिंचिंग किया है और जैसे पिंचिंग कर दिया है ना तो बहुत तेजी से ये फैलना शुरू होगा। और देखिए अब ये फैल रहा है, ध्यान से अगर देखेंगे तो। उसके बाद एक काम इसमें जरूरी अभी करना है कि जैसे जो आप देखिए जो नीचे का है ना, जैसे ये ध्यान से देखिए जो नीचे का जो ये लीफ है, इस नीचे के लीफ को आपको हटा देना है, ये आपको ध्यान देना। देखिए कुछ इस तरीके की जितनी भी लीफ है, देखिए ये जो लीफ है नीचे के लीफ को दोस्तों जरूर हटाना है, कोई मतलब नहीं है। देखिए इसको हम हटा देते हैं नीचे के लीफ से, क्योंकि दोस्तों अगर नीचे के लीफ नहीं हटाएंगे ना तो ये भी एनर्जी लेगी और ये भी एनर्जी लेगी, कोई मतलब इसमें नहीं है। तो देखिए नीचे के लीफ हटाने के बाद अब करना क्या है कि अगर आपका टमाटर का पौधा दो महीने का हो गया है तो उसमें अच्छे तरीके से आप गुड़ाई करिए, क्योंकि लगभग लगभग दोस्तों होता है क्या है ना कि दो से ढाई महीने जो टमाटर होता है तो उस समय दोस्तों फ्रूटिंग इसमें आना ये शुरू होता है। तो उस समय आपको करना क्या है कि भरपूर मात्रा में और भी हैवी फर्टिलाइजर आपको देने की जरूरत पड़ेगी। तो देखिए इसके हम अच्छे तरीके से कर लेते हैं गुड़ाई। और खास तौर से एक बात और बताएं दोस्तों कि सर्दियों के मौसम में टमाटर के पौधे को या सब्जी वाले किसी भी पौधे को बचाना दोस्तों बहुत ही टिपिकल चीज़ होता है, क्योंकि इसमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो होता है और उस समय दोस्तों अगर अच्छी फंगिसाइड का हम यूज नहीं करते हैं या अच्छी पेस्टिसाइड का नहीं यूज करेंगे तो जल्दी जो हमारा टमाटर होता है ना, टमाटर की दोस्तों पत्तियां जलने लगती है। अगर आपको दिखाएं ध्यान से तो इसे आप देखेंगे ध्यान से, देखिए ध्यान से, इस कुछ इस तरीके की जो पत्तियां हैं ये जलने लगेगी। दोस्तों अगर ये अच्छी फंगिसाइड का यूज नहीं करेंगे तो ये जो पत्तियां हैं ना बिल्कुल जलने लगे, खराब हो जाएगी। तो देखिए मैंने इसकी मिट्टी की गुड़ाई कर दिया और गुड़ाई करने के बाद इसमें आपको देना क्या है, देखिए देने के लिए इसमें सबसे पहले हम आपको दिखा दें कि देखिए इसमें हम ले रखे हैं, देखिए ये बोनमील है दोस्तों, टमाटर पे बोनमील बहुत जरूरी है, अच्छी कंपनी का है। तो दूसरे नंबर पर देखिए ये हमने ले रखा है सरसों खली का पाउडर है और तीसरे नंबर पर हमने ले रखा है देखिए ये बायोजाइम है। दोस्तों ये बायोजाइम मार्केट में आपको सस्ते दाम वो मिल जाता है, इसको यूज क्या करिए, क्योंकि अगर इसको सब्जी के अगर एक पौधे में एक बार पोटिंग मिक्स में और एक बार दो से ढाई महीने बाद, दो महीने बाद इसको दे दीजिए। उसके बाद आपको दो बार केवल देंगे, दो बार देने के बाद आपका सब्जी के पौधा बहुत ही बेहतरीन से दोस्तों ग्रो करता चला जाएगा, उसमें फ्रूटिंग भी आएगा, क्योंकि ये स्लो रिलीज फर्टिलाइजर का ये काम करता है। अगर आप पोटिंग मिक्स में नीम खली नहीं यूज किए हैं तो इसमें नीम खली ऐड कर सकते हैं। हम दोस्तों हम इसमें पोटिंग मिक्स में भरपूर मात्रा में नीम खली यूज किए हैं। तो अब इसके साथ में चौथा क्या यूज करना है दोस्तों, देखिए भरपूर मात्रा में हमने एक से डेढ़ के जी ले रखा है बर्मी कंपोस्ट, क्योंकि दोस्तों बर्मी कंपोस्ट लेना बहुत जरूरी है। या अगर आपके पास काउडंग कंपोस्ट है उसको भी ले सकते हैं, लीफ कंपोस्ट ले सकते हैं, क्योंकि इस टाइम देखिए फ्रूटिंग स्टेज पे है और फ्लावरिंग फ्रूटिंग स्टेज पे, और इस टाइम पे भरपूर मात्रा में अगर इसको फर्टिलाइजर हम दे देंगे तो उसके बाद देखेंगे ना तो एक पौधे से दोस्तों जितना टमाटर चाहेंगे उतना टमाटर आप ले सकते हैं। बस थोड़ी सी ये फर्टिलाइजर दे दीजिए और उसके बाद इसमें कुछ छिड़काव कर दीजिए। अब देखिए इस फर्टिलाइजर का हम इसमें यूज कर देते हैं, इसका हम यूज कर देते हैं चारों तरफ से। और यूज करने के बाद दोबारा इसको हम कर देते हैं इसकी एक गुड़ाई। और दोस्तों अगर आपको ज़रूरत समझ में आएगी तो पानी भी आप इस टाइम दे सकते हैं। हमारी मिट्टी दोस्तों अभी नम है, इसीलिए हम पानी नहीं दे रहे हैं, गुड़ाई करने के बाद छोड़ दे रहे हैं। दोस्तों एक दो दिन बाद इसमें पानी देंगे, भरपूर मात्रा में दे देंगे पानी। और मिट्टी नम है दोस्तों तो ज़रूरत नहीं है पानी देने की। देखिए हम गुड़ाई करके और फर्टिलाइजर को मिट्टी में मिक्स कर दिए। अब उसके बाद दोबारा काम क्या करना है आपको कि दोबारा दोस्तों इस पे हमें यूज करना है कोई कोई फंगिसाइड और पेस्टिसाइड अगर आपके पास है तो। मार्केट से दोस्तों अगर पेस्टिसाइड यूज करना चाहते हैं तो यूज कर सकते हैं, नहीं तो हम घरेलू आपको बता रहे हैं या घरेलू के साथ साथ ऑर्गेनिक चाहते हैं यूज करना तो ऑर्गेनिक भी आपको हम बता रहे हैं। देखिए उसे करना क्या, उसमें यूज करने के लिए देखिए हम ले लिए एक लीटर पानी। अब दोस्तों ध्यान से देखते रहिए, एक लीटर पानी में इसमें सबसे पहले हमें क्या मिलाना है, देखिए सबसे पहले हमको मिलाना है ट्राइकोडर्मा। आप ये देख सकते हैं ट्राइकोडर्मा दोस्तों बहुत अच्छा फंगिसाइड काम करता है। और एक लीटर पानी में कितना आपको लेना होता है, इसको दोस्तों हमको लेना होता है दस ग्राम। देखिए दस ग्राम हम ले लिए ट्राइकोडर्मा। उसके बाद जो घरेलू चीज़ की हम बात किए हैं तो ध्यान से देखिए, देखिए हम घरेलू चीज़ ये बना रखे हैं, ये बायोजाइम। दोस्तों अभी इसका कल ही वीडियो हम अपलोड नहीं, इसका परसों हम वीडियो अपलोड किए हैं, आई बटन पर लिंक है, जाके देख सकते हैं। ये सर्दियों के मौसम में पेस्ट और इंसेक्ट पे बहुत अच्छा कारगर साबित होता है। दोस्तों ये तो गर्मी में भी काम करता है, लेकिन खास तौर से बायो एंजाइम जो होता है ना, सर्दी में ज़्यादा असरदार होता है। तो इसको कितना यूज करते हैं दोस्तों, इसको यूज करते हैं दो से तीन एम एल।
देखिए इतना इसको ले लिए। अब दोस्तों अगर आपके पास नीम ऑयल भी होगा तो इसमें नीम ऑयल भी आप मिक्स कर दीजिएगा, नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दोस्तों टमाटर के पौधे पे, बैगन पे, मिर्चा पे नीम ऑयल दोस्तों बहुत अच्छा काम करता है। हर पंद्रह से बीस दिन पे एक बार यूज करते रहते हैं तो उसका रिस्पांस आपको अच्छा मिलता है। दोस्तों अगर आपके टमाटर के पौधे पे कोई डिजीज है या नहीं है, फिर भी नीम ऑयल आप यूज करते रहिए, रिस्पांस आपको बहुत ही अच्छा मिलता है। ऐसे क्या है कि वो फंगिसाइड का भी काम करता है और पेस्ट इंसेक्ट को भी ये रोकता है। देखिए इसको स्प्रे पंप इसमें हम भर लेते हैं और इसका हम छिड़काव ये कर देते हैं। इसका छिड़काव दोस्तों आप अच्छे तरीके से आप करिए ताकि पूरा ये पत्ते के ऊपर और पत्ते के नीचे भी जो ये लिक्विड ये पहुंच जाए, क्योंकि तभी ये ज़्यादा असरदार ये साबित होगा। हाँ, एक बात और ध्यान दीजिएगा कि इस टाइम पे टमाटर के पौधे पे लीफ माइनर का अटैक बहुत ज़्यादा मात्रा में इस टाइम हो रहा है। अगर ध्यान से देखेंगे तो, अगर लीफ माइनर की बात करें तो आपको दिखा दें, देखिए इसी को कहते हैं लीफ माइनर। जो पत्ते पे जो ये आपको लगता है कि मतलब कीड़े नहीं ये चल रहा है, लाइनिंग लाइनिंग दिखता है, इसी को कहते हैं लीफ माइनर। और ये ये जो सोल्यूशन है ना, इस सोल्यूशन का अगर यूज करेंगे और इसमें नीम ऑयल आप डाले रहेंगे तो लीफ माइनर भी दोस्तों खत्म हो जाएगा। देखिए इस तरीके से इसका छिड़काव हम कर देते हैं। और इसके बाद दोस्तों पंद्रह से बीस दिन बाद इस पर एक वीडियो और बनाएंगे और इसका आपको अपडेट भी दिखाएंगे कि इसमें कितना टमाटर ये फल रहा है एक पौधा मात्र। दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं Facebook page तो Facebook page को भी आप फॉलो करें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।